मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में सभी पार्टियाँ अपनी अपनी ताकत झोंक रही हैं। लगातार पीएम मोदी और Amit Shah के दौरे हो रहे हैं। ऐसे में Congress को जोरदार झटके लग रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ लगातार एजेंसियों का ताबड़तोड़ एक्शन जारी, जिससे अपराधियों में हड़कंप मचा हुआ है। मध्य प्रदेश में लगातार बदलते सियासी समीकरणों से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं सबा शाहिद शेख एक बार फिर से आप सभी का हमारे खास प्रोग्राम MP का रन में स्वागत करती हूँ। खबरों को विस्तार से जानने के लिए एक नजर आज की सुर्खियों पर। MP में चुनावी दौरे तेज, 4 नवंबर को Amit Shah, 8 नवंबर को मोदी करेंगे Gwalior का दौरा। पहली खबर में बात करेंगे MP में Amit Shah और पीएम मोदी के ताबड़तोड़ दौरों की। दरअसल मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी के कई दौरे प्रस्तावित हैं। पीएम मोदी प्रदेश में ताबड़तोड़ चुनावी सभाएँ करेंगे। हालाँकि ये सभी दौरे प्रस्तावित हैं, जिनके लिए पीएमओ से स्वीकृति मिलना बाकी है। जानकारी के मुताबिक पीएम मोदी का 4 नवंबर को रतलाम, 5 नवंबर को सिवनी के लखनादौन, 7 नवंबर को सीधी और सतना, 8 नवंबर को गुना, मुरैना, पथरिया, 9 नवंबर को बड़वानी और नीमच, 13 नवंबर को छतरपुर, 14 नवंबर को इंदौर और झाबुआ और 15 नवंबर को बैतूल का दौरा संभावित है। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की कमान संभाल रहे केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah का 4 नवंबर को एक बार फिर Gwalior के दौरे पर आ सकते हैं। वहीं 8 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के Gwalior चंबल संभाग के दौरे पर आने की उम्मीद है। पार्टी सूत्रों के मुताबिक Amit Shah 4 नवंबर को Gwalior से पोहरी और करेरा क्षेत्र में जाएंगे। उसके बाद लौटकर Gwalior विधानसभा क्षेत्र में इंटक मैदान पर आम सभा को भी संबोधित करेंगे। इसके बाद अंचल के चुनिंदा नेताओं से बात करेंगे और Gwalior में ही रुकेंगे। इसी तरह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे की तैयारी भी शुरू कर दी गई है। संभावित रूप से 8 नवंबर को Modi Gwalior चंबल अंचल के दौरे पर आएँगे। वो चंबल क्षेत्र में आम सभा को संबोधित करेंगे। फिलहाल आम सभा की जगह तय नहीं हो पाई। मुरैना क्षेत्र में प्रधानमंत्री मोदी की सभा हो सकती है। पीएम मोदी के दौरे से पहले ही कांग्रेस को झटका लग गया है। दरअसल कांग्रेस नेता और पूर्व विधायक अंतर सिंह दरबार ने कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। महू के पूर्व विधायक नेता रहे अंतर सिंह दरबार निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने अपना इस्तीफा कांग्रेस पार्टी को सौंप दिया है। उनका मुकाबला भाजपा की उषा ठाकुर और कांग्रेस के राम किशोर शुक्ला से होगा, जो भाजपा छोड़कर पार्टी में जुड़े। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया सतना जिले के दौरे पर है। वो भाजपा प्रत्याशी का प्रचार करेंगे। प्रचार से पहले सिंधिया मेहर में मौजूद मां शारदा देवी के मंदिर में पहुंचे, जहां उन्होंने शारदा माता की पूजा अर्चना की। दूसरी खबर में बात करेंगे चुनाव से पहले ईडी के जबरदस्त एक्शन की, जिसमें करोड़ों का खजाना जब्त हुआ। दरअसल मध्य प्रदेश में 9 अक्टूबर को आचार संहिता लागू होने के बाद से प्रवर्तन एजेंसियों ने राज्य भर में 200 करोड़ रुपए से ज्यादा की शराब, मादक पदार्थ, आभूषण और बाकी सामग्रियों के अलावा 25 करोड़ रुपए से ज्यादा की नकदी जब्त की। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने के बाद से प्रदेश में प्रवर्तन एजेंसियों की तरफ से लगातार कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने कहा कि फ्लाइंग सर्विलांस टीम यानी एफएसटी, स्टैटिक सर्विलांस टीम और पुलिस के संयुक्त दलों की तरफ से 226 करोड़ रुपए से ज्यादा की अवैध शराब, नशीली दवाएं, नकदी, कीमती धातुएं, सोना, चांदी, आभूषण और बाकी सामग्रियां जब्त की गई है। राजन ने बताया है कि 9 अक्टूबर से इन संयुक्त दलों ने 25.5 करोड़ रुपए नगद, 36.99 करोड़ रुपए की 19.57 लाख लीटर अवैध शराब, 11.70 करोड़ रुपए के नशीले पदार्थ, 75.6 करोड़ रुपए कीमत के सोना, चांदी और अन्य कीमती धातुएं जब्त की। अभियान के दौरान 77.31 करोड़ रुपए की अन्य सामग्री जब्त की गई है। साल 2018 के मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में आचार संहिता के दौरान यानी उस साल 6 अक्टूबर से 28 नवंबर के बीच प्रवर्तन एजेंसियों ने बहत्तर दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए की सामग्री जब्त की थी। एक अधिकारी ने बताया कि इस बार 230 सदस्यीय मध्य प्रदेश विधानसभा के चुनाव के लिए कुल 3,832 उम्मीदवारों ने 4,359 नामांकन दाखिल किए हैं। उन्होंने कहा है कि नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया 21 अक्टूबर को शुरू हुई और 30 अक्टूबर को खत्म हो गई। 31 अक्टूबर को जांच के बाद कुल 2,916 नामांकन पत्र वैध पाए गए। कुछ उम्मीदवारों ने 2 नवंबर तक अपना नामांकन वापस भी ले लिया। मध्य प्रदेश में मतदान 17 नवंबर को होगा और वोटों की गिनती 3 दिसंबर को होगी।
तीसरी खबर में बात करेंगे मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में Jai-Viru के बाद Gabbar की एंट्री की। दरअसल MP की सियासत में इस वक्त शोले धधक रहे हैं। मध्य प्रदेश Congress के प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने जब से Kamalnath और Digvijay Singh को Jai-Viru बताया और सवाल करते हुए पूछा है कि क्या Digvijay Singh और Kamalnath के बीच विवाद चल रहा है, तब से ही मध्य प्रदेश में सियासी पारा चढ़ा हुआ है। इस मामले में अब Digvijay Singh ने भी पलटवार करते हुए कहा है कि BJP ने पिछले 20 सालों से राज्य को उस तरह से लूटा जैसे Gabbar सिंह लूटता था। Jai-Viru की जोड़ी के सवाल पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा ने कहा कि मैं तो विकास और गरीब कल्याण की बात करता हूं, ये उन्हीं लोगों की देन। उनके प्रभारी ने ही इस नाम का जिक्र किया है। भारतीय जनता पार्टी विकास और गरीब कल्याण पर काम करती, Congress केवल एक ही काम करना चाहती है, विकास और गरीब कल्याण से केवल भटकाने का काम करो। लेकिन Jai-Viru के बारे में भी मैं कहना चाहता हूं कि वो क्या थे, फिल्म में घोषित चोर थे। अगर इनमें श्रीमान Kamalnath जी को जो मिस्टर करप्शन नाथ की भूमिका में और श्रीमान बंटा था जिन्होंने मध्य प्रदेश को सबसे बुरी स्थिति में पहुंचा दिया था, अगर उन्हें ये पसंद है कि हम चोर हैं तो मध्य प्रदेश की जनता आपको बेहतर जानती है आप क्या है। वहीं वीडी शर्मा के इस बयान पर Digvijay Singh ने कहा कि पूरे 20 सालों से BJP ने मध्य प्रदेश को लूटा है, जिस तरीके से Gabbar सिंह लूटता था, इसलिए इन तिकड़मों में मत पड़िए। मुद्दे जय और वीरों के नहीं है। मुद्दा यह है कि पिछले 20 साल में लोग बेईमानी, झूठ, भ्रष्टाचार, गरीब और किसानों के साथ अन्याय और बेरोजगारी से त्रस्त हैं। व्यापम जैसे घोटाले हो जाने के बावजूद इस भी कोई रोक नहीं लगी। पटवारी घोटाला अभी ही सामने आया, हर जगह तो घोटाला है, इसलिए इन बातों को यहीं छोड़ देना चाहिए। फिल्मी स्टाइल बात करना बंद करें और मुद्दे पर आए। जो ये बात करते थे कि हम लोग भी बीमारू स्टेट से ऊपर निकल गए, उन्हें पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश पिछड़ रहा है। स्वास्थ्य सेवाएं, शिक्षा दोनों में हम लोगों की हालत बेहद खराब है। जनता सब देख रही है, जल्द जवाब देगी। चौथी खबर में बात करेंगे Digvijay Singh का पुतला फूकने पर हुए एक्शन की। दरअसल पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh का पुतला फूकना दतिया के दामोदर यादव को भारी पड़ गया। Congress ने उन्हें पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया है। प्रदेश उपाध्यक्ष यादव दतिया से टिकट की दावेदारी कर रहे थे, लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला। इसके बाद उनके समर्थकों ने प्रदेश Congress कार्यालय के बाहर जमकर विरोध प्रदर्शन किया था। इतना ही नहीं, उनके समर्थकों ने पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh के खिलाफ नारेबाजी कर उनका पुतला फूका था। अब Congress ने यादव को पार्टी से निष्कासित कर दिया है। यादव के निष्कासन पर पार्टी प्रवक्ताओं का कहना है कि यादव Congress की रीति नीति के खिलाफ काम कर रहे थे, इसलिए उन्हें Congress की सदस्यता गंवानी पड़ी।
हालांकि बताया जा रहा है कि दामोदर ने 21 अक्टूबर को ही अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। कांग्रेस ने पहले दतिया से अवधेश नायक को भाजपा प्रत्याशी मंत्री नरोत्तम मिश्रा के सामने उतारा था, लेकिन राजेंद्र भारती ने इसके खिलाफ दिल्ली में मोर्चा खोल दिया था। इसके बाद पार्टी को अपने फैसले पर बदलाव करना पड़ा। अब कांग्रेस ने यहां पर अवधेश नायक की जगह पर राजेंद्र भारती को टिकट दिया। भारती 2018 के चुनाव में भी मंत्री नरोत्तम मिश्रा के सामने चुनाव लड़े थे और बहुत मामूली अंतर से उन्हें पराजय का मुंह देखना पड़ा था। दामोदर यादव भी यहां से टिकट की दावेदारी कर रहे थे, लेकिन पार्टी ने उन्हें टिकट नहीं दिया। ऐसे में वो लगातार अपना विरोध जता रहे थे। पांचवी खबर में बात करेंगे कांग्रेस के उस प्रत्याशी की जो अनोखे तरीके से वोट मांग रहा है। दरअसल मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन प्रक्रिया खत्म होने के बाद अब प्रत्याशियों का चुनाव प्रचार जोर पकड़ रहा है। अब प्रत्याशी अलग-अलग अंदाज में प्रचार कर लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं। इसी सिलसिले में श्योपुर विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी बाबू जंडेल के चुनाव प्रचार का अनोखा अंदाज देखने को मिला। उन्होंने जब ऊंट पर सवार होकर वोट मांगे तो हर कोई दंग रह गया। ऊंट पर सवार होकर जनसंपर्क करते कांग्रेस उम्मीदवार जंडेल का वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। श्योपुर विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी बाबू जंडेल राजस्थान से सटे हुए मेवाड़ा कछार सहित कई गांवों में जनसंपर्क के लिए ऊंट पर सवार होकर लोगों के बीच पहुंचे। उन्हें इस अंदाज में देखकर गांव के लोग खुश हो उठे। इस दौरान ग्रामीण और उनके समर्थक ऊंट के पीछे पीछे दौड़कर नारेबाजी करने लगे। उनका ये खास अंदाज लोगों को खूब रास आया। अब ऊंट पर सवार होकर कांग्रेस प्रत्याशी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। श्योपुर से कांग्रेस के प्रत्याशी और वर्तमान विधायक बाबू जंडेल का कहना है, मुझे क्षेत्र में लोगों का अपार समर्थन मिल रहा है। मैं मेवाड़ा कछार गांव में गया था, जहां एक किलोमीटर का रास्ता कच्चा था, इसलिए ग्रामीणों ने ऊंट पर बैठा दिया। आपको बता दें कि श्योपुर से मौजूदा कांग्रेस विधायक और चुनाव में प्रत्याशी बाबू जंडेल आए दिन अजीब बयानबाजी और प्रदर्शनों को लेकर राजनीतिक और प्रशासनिक हलकों में चर्चा का विषय बने रहते हैं। वो पिछले दो साल पहले बाढ़ के मुद्दे को लेकर विधानसभा में कुर्ता फाड़ प्रदर्शन कर चुके हैं, तो कई विवादित बयानों के साथ ही कई दफा बिजली के पोल पर चढ़कर बिजली सप्लाई चालू कर सुर्खियां बटोर चुके हैं। इस बार भी उनका अलग अंदाज लोगों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है। फिलहाल के लिए हमारे खास प्रोग्राम MP का रन में इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।